अयोध्या में मा बड़ी देवकाली के मंदिर में आज हर कोई माता के दर्शन के लिए आया हुआ है कहा जाता है कि ये मंदिर सदियों पुराना है और ये मंदिर भगवान राम की कुल देवी मा बड़ी देवकाली का है यहां माकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती एक ही शुलापट में विराजमान है बड़ी दीवकाली मंदिर की मानता ये भी है कि माता कौशिल्या छट के दिन मर्यादा पुरुशुत्म श्रीराम को यहां दर्शन कराने के लिए आई थी मा भक्तों का मानना है कि माता के दर्शन पूजन करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और सभी संकट अपने आप खत्म हो जाते हैं आने वाले हर शुद्धालू की मनुकामनाय जरूर पूरी होती हैं यही वज़ा है कि नवरात्री की पहले देनिया हर कोई माथा टेकने जरूर आता है और नो रूक में महरानी को पूजन होता है अथमसहल पूतरी दूसरी बहमचारणी इसली चन्द घंटा चोथी कुष्मान जा पांशमी सकंद माता च्छाटमी कत्यायनी शाथमी कालात आठमी महागवरी नौम सिध्धात्री नो रूक में महरानी का पूजन पार्ट में जलता करने के लिए अपने करने के लिए अपने करने के लिए आई तो इसमें आज मैं बड़े मन्से आई हूं बड़ी स्वद्वाइब मैं जानती है लिए मैं जानती हूं जरूर से जरूर होगी हमारे बच्चे को अच्छी लाइन में ले जाएं बस मेरी यही मैंने आउना है और पुझे भालत वर्स में शुप्चा की सब्डेटी बनी है आज नौरतम का भालदी ने हम लोग दर्शन के लिए जो काली मंदिर आए है और तब से आ रहे हैं आप माता है हम तो आज पहली बार आए है आए थी भुलब हम पॉलेज आना था लेकिन काफी मान तक मानता है इसलिए हम लोग चलियाए दर्शन करने के लिए अज के दिन मनौ पुझे मा करने से क्या मनौप एंधर में होता है कि मतरनी के दर्शन करने से यह और जो भी हम सद्धा मन से उनसे मांगेगी तो मारी मनौकामना पूर होगी आज नवरात्री का फर्ष्टोटी है, हम लोग यहां बड़ी देवकाली मंदिर आयोध्या में आये हुएं, और अपनी सब लोग अपनी मनोपामना की मने कौमना को पूर्ड करने के लिए अपनी मतलत अतनी चंद सार सब लोग यहां अपना मांगने आये हैं